हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Seed IT solution, जहां पे आपको job, part time job, internship, free course और एजुकेशन से रिलेटेड रेगुलर वीडियोस मिलते रहते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नए जॉब नोटिफिकेशन के बारे में जो हाल ही में Accenture कंपनी की तरफ से आई है। दोस्तों Accenture ने एक नया जॉब नोटिफिकेशन निकाला है और जो जॉब पोस्ट है दोस्तों वो है ए एस ई का, मतलब एसोसिएट software engineer का, जिसके माध्यम से Accenture बल्क हायरिंग करने वाला है। तो दोस्तों अगर आप बी बी टेक या फिर एम सी ए कर रहे हो तो आपके पास काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप इस जॉब पे अप्लाई कर सकते हो। अगर आप थोड़ी सी मेहनत करोगे तो आप आसानी से Accenture में भी जॉब पा सकते हो। तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम इसी के बारे में डिस्कस करेंगे और जानेंगे कि क्या सिलेक्शन का प्रोसेस यहाँ पे होने वाला है, किस तरीके से आपको अप्लाई करना है और किन बातों का आपको ध्यान रखना है। लेकिन इसके पहले दोस्तों हर बार की तरह मैं आपसे एक ही रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही आप हमारे telegram चैनल के भी मेंबर बन सकते हैं, जहां पे आपको job, part time job, internship और फ्री कोर्स से रिलेटेड डेली अपडेट्स मिलते रहते हैं। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, आप उससे भी ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चीज़ों को समझते हैं कि किस तरीके से आपको Accenture की इस जॉब के लिए अप्लाई करना है। दोस्तों यहाँ पे जो आपको जॉब टाइटल मिल रहा है वो है एसोसिएट software engineer का। और अगर आपका दोस्तों यहाँ पे सिलेक्शन हो जाता है तो हो सकता है दोस्तों कि आपको यहाँ पे डिफरेंट कैटेगरी का काम करने के लिए मिले। जैसे हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों को सॉफ्टवेयर को डिज़ाइन, बिल्ड या फिर टेस्टिंग करने का मौका मिले और कुछ लोगों को कस्टमर के साथ इंटरेक्शन करने का मौका मिले, कस्टमर के साथ वॉइस इंटरेक्शन ईमेल के माध्यम से या फिर चैट के माध्यम से इंटरेक्शन करने का मौका मिले। यहाँ पे इन्होंने बताया है दोस्तों कि अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको डे शिफ्ट या फिर नाइट शिफ्ट दोनों में ही काम करने के लिए बोला जा सकता है। तो आपको यहाँ पे दोनों शिफ्ट में से किसी भी एक शिफ्ट में काम करने के लिए रेडी रहना है। इसके अलावा आपको यहाँ पे कोडिंग का अच्छा नॉलेज होना चाहिए, आपकी जो एनालिटिकल स्किल है वो अच्छी होनी चाहिए, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल और आपका जो एप्टीट्यूड सॉल्विंग स्किल है वो भी काफ़ी अच्छा होना चाहिए। अब अगर आप दोस्तों इसके लिए अप्लाई करने का सोच रहे हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करते ही आप आ जाएंगे Accenture की ऑफिशियल वेबसाइट में। और आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों इन्होंने फॉर्म को फिल करते समय जो भी बेसिक इंस्ट्रक्शंस है उसे आपको बताया है कि किस तरीके से आपको अपना नेम फिल करना है। यहाँ पे दोस्तों आपको अपना पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो भी अपलोड करना है, तो वो फ़ोटो किस तरीके का होना चाहिए, उसका बैकग्राउंड किस तरीके का होना चाहिए, ये यहाँ पे इन्होंने बता के रखा है कि जो भी आप यहाँ पे फ़ोटो को अपलोड करोगे दोस्तों उसका जो बैकग्राउंड है वो बिल्कुल प्लेन वाइट होना चाहिए। इस तरीके का रंगीन फोटो आपको यहाँ पे अपलोड नहीं करना है। इसके अलावा आपको जो भी गवर्नमेंट का आईडी कार्ड अपलोड करना है उसका भी डिटेल आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अब आपको दोस्तों यहाँ पे कैप्चा आपको फिल करना है और नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने कुछ इस तरीके का फॉर्म आएगा और यहाँ पे आप जॉब रोल देख सकते हो। और अगर आप जॉब का डिस्क्रिप्शन जानना चाहते हो तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है और जॉब का जो भी डिस्क्रिप्शन है वो आपके सामने आने लग जाएगा। अब आपको यहाँ दोस्तों यहाँ पे बेसिक डिटेल डालना है, जैसे आपको इस जॉब के बारे में कैसे पता चला, आपको अपना पर्सनल डिटेल जैसे first name, middle name, last name, आपका जो भी यूनिवर्सिटी का रजिस्ट्रेशन नंबर है वो आपको डालना है, email ID, mobile number, date of birth, gender, education detail आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे दोस्तों एजुकेशन टाइप में अगर आप एमसीए वाले हैं तो ऑब्वियसली बात है आप पोस्ट ग्रेजुएट सेलेक्ट करेंगे, और अगर आप बी बी टेक कर रहे हो तो आप यहाँ से अंडर ग्रेजुएट सेलेक्ट करोगे। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो जॉब पोस्ट है मैं आपको जैसे बताया सिर्फ बी बी टेक और एमसीए के स्टूडेंट्स के लिए है। इसके अलावा अगर आप बीसीए कर रहे हो या फिर अगर आप एम टेक कर रहे हो तो आप इस जॉब के लिए एलिजिबल नहीं हो। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे सिर्फ वही लोग अप्लाई कर सकते हैं जिनके कॉलेज का नाम इस लिस्ट पे आ रहा है। अगर आपके कॉलेज का नाम दोस्तों इस लिस्ट पे अप्लाई नहीं है तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर पाओगे। ऐसे में दोस्तों अगर आपके कॉलेज का नाम इस लिस्ट पे अवेलेबल नहीं है तो आप अपने कॉलेज के ट्रेनिंग और placement डिपार्टमेंट से ज़रूर बात करिए कि वो अपने कॉलेज का नाम Accenture की इस ऑफिशियल वेबसाइट में ज़रूर डाले, क्योंकि दोस्तों अगर आपके कॉलेज का नाम यहाँ पे नहीं आएगा तो हो सकता है कि इन फ्यूचर भी जब भी Accenture की तरफ से जॉब पोस्ट हो तो आप अप्लाई ना कर पाओ। तो आप अपने कॉलेज के टीएनपी डिपार्टमेंट से बात करिए दोस्तों और उनसे रिक्वेस्ट करिए कि वो यहाँ पे इनरोल हों। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे ब्रांच सेलेक्ट करना है। तो अगर आप दोस्तों किसी भी ब्रांच से हो, आप बी बी टेक किसी भी ब्रांच से कर रहे हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आपको यहाँ पे अपने ब्रांच को सेलेक्ट कर लेना है। इसके अलावा आपको दोस्तों अपना यहाँ पे ईयर ऑफ पासिंग, तो दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ 2021 Batch के लिए है। अगर आप 2020 Batch के हो या फिर अगर आप 2022 Batch के हो तो आप इसके लिए अप्लाई नहीं कर सकते हो। अभी तक का आप जो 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 भी आपका परसेंटेज रहा है उसे आपको यहाँ पे डालना है और आपको इसके अलावा बाकी जो भी एकेडमिक्स डिटेल है उसे फिल करना है। जैसे अगर आपका कोई भी ईयर गैप रहा है तो उसे फिल करना है, अगर आपका कोई बैकलॉग है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, उसे आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। प्रेफर्ड लोकेशन, जो भी Accenture का अलग-अलग लोकेशन है, जहाँ जहाँ पे Accenture कंपनी है, आप जहाँ पे भी जॉब करना चाहते हो उसे अपने प्रेफरेंस के हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा दोस्तों आपको यहाँ पे अपना रिज्यूम अपलोड करना है और अपना जो भी गवर्नमेंट का फ़ोटो आईडी कार्ड है उसे आपको यहाँ पे अपलोड करना है। इसके अलावा सिंपल आपको यहाँ पे I agree button पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपकी ईमेल पे भी एक नोटिफिकेशन आएगा कि आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ पे हो चुका है और आगे का जो भी प्रोसेस होगा वो आपको ईमेल के माध्यम से पता चल जाएगा। अब अगर हम बात कर लें दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस का कि क्या सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे होने वाला है। सिलेक्शन के प्रोसेस में दोस्तों टोटल तीन राउंड होंगे। जो सबसे पहला राउंड होगा दोस्तों वो होगा ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट, जिसमें तीन अलग अलग कैटेगरी होगी। जो पहला कैटेगरी होगा उसमें आपसे इंग्लिश, रीजनिंग और एप्टीट्यूड का क्वेश्चन पूछा जाएगा। टोटल 50 क्वेश्चन पूछा जाएगा और इसके लिए आपको 50 मिनट का समय मिलेगा। इसमें दोस्तों आपका टेक्निकल क्वेश्चन भी होगा, सूडो कोड आपसे पूछा जाएगा। टोटल इसमें 40 क्वेश्चन होंगे और इसके लिए आपको 40 मिनट्स का समय मिलेगा। और इसके अलावा असेसमेंट टेस्ट में आपका प्रोग्रामिंग भी आपसे पूछा जाएगा, कोडिंग भी आपसे पूछा जाएगा। इसमें दो कोडिंग के क्वेश्चन रहने वाले हैं जिसके लिए आपको 45 मिनट्स का समय मिलेगा। और कोडिंग आप C, C plus plus, Python, Java या फिर .net लैंग्वेज का यूज़ करके बना सकते हो। इसके अलावा दोस्तों अगर आपका पहला राउंड क्लियर हो जाएगा तो फिर जो सेकंड राउंड होगा उसमें आपका कम्युनिकेशन असेसमेंट होगा और थर्ड राउंड दोस्तों आपको एक एचआर इंटरव्यू राउंड होगा। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आप इस इन्फॉर्मेशन को 2021 Batch के स्टूडेंट के साथ जरूर शेयर करिए। Thank you.